आप कहीं पर भी कभी भी meditate कर सकते हो in the sense कि इस moment में जो कुछ हो रहा है अगर उसके लिए आप aware हो तो आप meditation में हो it is as simple as that मतलब कि ध्यान करना नहीं है लोग यह समझते है meditation करना meditation कोई करने वाली चीज नहीं है जैसे प्यार के लिए भी लोग बोलते हैं प्यार करना प्यार कैसे करोगे तो हो जाता है ऐसे ही meditation हो जाती है कब हो जाती है जब हम इस moment में पूरी तरह से होते हैं जब हम पूरी करकी नहीं करनी है करके लिए हराम से टिक करके बैठना है अपनी बैक सीधी रखनी है जो है उसको देखो जो आवाजे हैं यहां पर उसको सुनो उसके बारे में कुछ सोचना नहीं है थौट्स आते हैं तो आने देना आएंगे अपने आप चले जाएंगे बट हमें पूरी तरह से virtual world में है अपने mobile की दुनिया में ही खोए बड़े हैं पता ही नहीं हमारे आसपास में क्या हो रहा है तो यह meditation आप कहीं भी कर सकते हो कभी भी कर सकते हो मेट्रो में आ रहे हो वहाँ पर कुछ देर के अपने mobile को बंद करके off करके जेब में डाला just be aware of कि क्या हो पुछ उन कला है आपको एक सेकिंड में सब कुछ समझ आजाएगा किसी person से मिलोगे तो एक सेकिंड में समझ आ जाएगा अब यहां पर कोई जादूभी बातें नहीं कर रहा हूं मैं समझ अचे कि चुब ही कुछ है एकदम से देख जाएगा हम ढ़ीं दिखता ही नहीं है ह देखो अब ये चेहर हेली, आवाज आई, किया किसी ने, अभी सब आसे, आवाज आई, हलका हलका कोई हिल रहे हैं, वो आवाज आ रहे हैं, अगर आप पूरी तरह से अवेलेबल हो, अभी यहां पर जो भी कुछ हो रहा है उसके लिए, तो आपको कॉंसेंट्रेट करने की ज हम अवेलिबल नहीं होते हैं, जो होता है उसके तेम अवेलिबल नहीं होते हैं, इसलिए जो होता है उसको हम देख नहीं पाते हैं, सिर्फ जो नहीं होता है उसके पीछे भागते रहते हैं, और अगर आप पूरी तरह से available हो जो है उसके लिए उसी को प्यार कहते है और प्यार क्या है बताओ आपके आसपास में कोई है और आप उसके साथ तो हो लेकिन यहां हो बाहर बाहर से उसके साथ हो ऐसा लग रहा है दोनों को लग रहा है कि वो मेरे साथ है न उसके साथ हूँ कोई किसी के साथ नहीं है इसलिए लड़ाई जगड़े होते हैं आप किसी के साथ रिलेशन्शिप में हो अगर आप वहाँ पर टिक करके अराम से बैठ करके देख पाओ कि उस परसन को क्या चाहिए अपनी लाइफ से तो आपकी रिलेशन्शिप अच्छी हो सकती है अगर आपको ये समझ आ जाए कि पूरी तरह से एक जग़े पर कैसे होते हैं तो आप वो सब कुछ देख सकते हो जो और लोग नहीं देख सकते हैं जो और लोग के लिए देखना इंपॉसिबल है तो कि वो यहाँ जी रहे हैं कि वो यहां जी रहा है अगर कोई काम कर रहे होगे तो आपको एसी-सी चीज़े नजर आ जाएंगी जो और फो नहीं आ सकती कि जाए आप जोब कर रहे हो ज्य बिस्नस कर रहे हो मुश्के लाई है यह इस Андानिया असान है यह बहुत असान है किसी ने इस तरह से बताया है नहीं, किसी ने इसकी इंपोर्टेंस बताई ही नहीं, क्या बताया बस पढ़ते रो, पढ़ते रो, खचरो की तरह लगे रहू, लगे रहू, लगे रहू, सबका इंटरस्ट आपको खचर बनाने में है, क्योंकि वो खुद खचर है, क्या करेंग अगर आप उस जगे पर टिक करके उस प्रॉब्लम को देख पाओ देखने का मतलब ही समझना है समझोगे कैसे कि जो भी आपकी लाइफ की प्रॉब्लम से उसके solutions कैसे निकालने है जब एक जगे पर टिक करके रुक करके अपनी उन प्रॉब्लम्स को देख पाओ गे चाहे वो प्रॉब्लम्स अंदर है चाहे बाहर है और अगर पूरी तरह से देख पाओ तो क्या उसका solution में का अला मुश्किल है यह असान है असान है इसलिए तो कहता हूं सब असान है बस ऐसी अराम से बैठना होता है कुछ नहीं करना होता है कई के बार मैं ऐसे घंटों तक बैढ़ा रहता हूं आके खुली होती है किछ उता नहीं है करने के लिए और नीम नहीं आती नहीं आती सर्थ मेडिटेशन के लिए इत्ती शांती जड़त होती है not required, शोर का अलग मज़ा है, शांती का अलग मज़ा है, meditation क्या है पहले यह समझ आया, just to be available to what is, not what should be, समझ गया है, हमारे अंदर की दुनिया क्या है, जो है अम उससे खुश नहीं है, this should be like this, जो हमारी life है वो अभी सही नहीं है, this should be like this, we are always living in should be, so living in what is, being available for what is, is meditation.